नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Crazy Philosophy. मैं हूं आपका दोस्त होस्ट कोच आनंद, और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं खुद को कैसे heal करें। खुद को heal करने के कुछ तरीकों के बारे में आज आपका दोस्त, होस्ट और कोच बात करने वाला है। ठीक है, ये तरीके, ये टिप्स जो मैं आप लोगों के साथ साझा करने वाला हूँ, शेयर करने वाला हूँ, ये टिप्स केवल शॉर्ट टाइम के लिए नहीं है, टेम्पररी नहीं है। अगर आप इन्हें फॉलो करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं, then you can mark my words, you can live a peaceful and happy life throughout your whole life. अगर LIFE की relationship की ऐसी कंडीशन में, ऐसी सिचुएशन में हो आप जहाँ पे आप emotionally, मेंटली काफ़ी damaged हो, और अगर आप खुद को रिकवर करना चाहते हो, क्योंकि अगर आप नहीं चाहते हो तो मेरे चाहने से, मेरे नहीं चाहने से that is never going to make a difference. अगर आप चाहते हो कि आप खुद को रिकवर करो, आप खुद को इन चीज़ों से बाहर निकालो, आप खुद को heal करना चाहते हो, तो ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए है मेरे दोस्त। तो इस वीडियो को एंड तक देखना मत भूलिएगा। बात करेंगे LIFE के इंसिडेंट्स के बारे में। कई बारी LIFE में ऐसी घटनाएं घट जाती हैं, कई ऐसे इंसिडेंट्स हो जाते हैं कि हम बहुत टूट से जाते हैं, अंदर से एकदम से टूट से गए हैं हम। हमें समझ में नहीं आ रहा है कि हमारे लिए क्या सही है, क्या गलत है, क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। कई बारी तो हमारा ऐसा टूटना होता है कि हमें समझ में आता है कि हमारे लिए क्या सही है, क्या गलत है, हमें क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। कई बारी हम इस हद तक टूट जाते हैं कि हमको समझ में नहीं आता है कि हमें क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, हमारे लिए क्या सही है, हमारे लिए क्या गलत है। मतलब एकदम हमारी सुध बुध एकदम हम सब खो चुके हैं, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। जैसा होता है ना कि हमारा मन नहीं लगता है कहीं पे, मन एकदम होता है कि यार I am done with the things, यार I am I am fed up, एकदम मैं फेडअप हो चुका हूँ, मैं फेडअप हो चुकी हूँ, मैं एग्जॉस्ट हो चुका हूँ चीज़ों से, मैं एग्जॉस्ट हो चुकी हूँ। हम मतलब एकदम समझ में नहीं आ रहा, हमारे हमारे आपे से बाहर हो रहा है, अब हमारी ज़िंदगी हमारे बस की नहीं है। समझ में आता है कभी गिव अप कर लें, कभी छोड़ दें, कभी ये कर लें, कभी वो कर लें, कभी छोड़ छाड़ के भाग जाएं कहीं दूर, संन्यास ले लें या किसी पर्वत पे चले जाएं। ऐसा अजीब सा लगने लगता है LIFE में। कई थॉट्स जो है मन में एकदम स्क्रम्बल कर रहे होते हैं, over thinking, over thinking, over thinking. रात को सोने के लिए जाते हैं तो सो भी नहीं पाते हैं। अगर एक दो घंटे के लिए नींद आई तो वही जो थॉट्स हैं, जैसे हम सोच रहे हैं वही सब कुछ सपने में भी आने लगता है। तो हम परेशान कि ना तो हमारा जीना हो पा रहा है, ना हम मर रहे हैं, ना हम सो रहे हैं, ना हम खा पा रहे हैं, ना हम पी पा रहे हैं, ना हम अपने काम के ऊपर फोकस कर पा रहे हैं। हम स्टूडेंट हैं तो हम अपनी पढ़ाई के ऊपर फोकस नहीं कर पा रहे हैं, हमारा जॉब है तो हम अपनी नौकरी के ऊपर ध्यान नहीं दे पा रहे हैं। समझ रहे हो आप? हमारा, हम घर का काम करते हैं, हम उसके ऊपर फोकस नहीं कर पा रहे हैं। हम, हमारा कुछ अपना काम है, हम उसके ऊपर ध्यान नहीं दे पा रहे हैं। हम अपनी LIFE के ऊपर ध्यान नहीं दे पा रहे हैं, हम खुद के ऊपर ध्यान नहीं दे पा रहे हैं। अगर हम घर के बड़े हैं तो हम अपने फैमिली मेम्बर्स के ऊपर ध्यान नहीं दे पा रहे हैं, हमारे ऊपर जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं हम उन चीज़ों के ऊपर ध्यान नहीं दे पा रहे हैं। हम एकदम परेशान हो चुके हैं, एकदम समझ में नहीं आ रहा है।
अंदर बंद दरवाजे में रोते भी हैं, सिसकते भी हैं, परेशान भी होते हैं। कोई पूछता है कैसे हो, तो हमें बोलना पड़ता है सही है, ठीक है, I am fine, ठीक हूँ मैं, मुस्कुरा के I am fine, I am fine, I am fine, I am good, everything is under control. But we totally understand that we are not fine and nothing is under control. ना तो हमारे इमोशंस, ना फीलिंग्स, और LIFE की जो कंडीशन है और LIFE है वो तो फिर एक अलग ही लेवल की बात है। क्या करना चाहिए फिर? रोते हैं, परेशान होते हैं, समझ नहीं आ रहा है। इसके रीजंस तो होते होंगे ना कुछ, मतलब आनंद जी आप ऐसा बता रहे हो, रीजंस बहुत सारे हैं। या तो आप अपने पास्ट को लेके स्टक हो, या फिर आपका breakup हुआ है, heartbreak, आपने किसी को उतनी वैल्यू दी लेकिन आपको उधर से कुछ मिला नहीं, आपने किसी के लिए बहुत कुछ किया लेकिन आपका आउटकम जीरो, नील बटा सन्नाटा, कुछ समझ में नहीं आ रहा LIFE में। आपने किसी के लिए अपनी पूरी ज़िंदगी लुटा दी और वहाँ से आपको कुछ नहीं मिला, तो दर्द तो होता है ना, तकलीफ़ तो होती है। या हम इमोशनली इतना हमने ऐसा अपनी LIFE को बना लिया कि हम एकदम पागल से हो गए हैं, कुछ समझ नहीं आ रहा है। तो क्या करना चाहिए फिर ऐसी कंडीशन में, ऐसी सिचुएशन में जहाँ पे हम एकदम damaged हैं emotionally, मेंटली, ना तो हमारे पास पीस ऑफ माइंड है, ना शांति है, खुशी तो बहुत दूर की बात है, किसी से बात करने का कुछ मन नहीं करता है, बस मन करता है कि अकेले चुपचाप पड़े रहें बिस्तर पे, उठने का भी मन नहीं करता, बस ऐसे बस चल रही ज़िंदगी चल रही है, बस टाइम पे खाना मिल जाता है खा लेते हैं, चल रहा है, टाइम काट रहे हैं, काम चलाऊ चीज़ें हो रही हैं, बस चल रहा है धीरे धीरे। क्या करें फिर? देखिए ऐसे तो नहीं चलने वाला ना, और ऐसे अगर चलेगा भी तो कब तक चलेगा? ऐसे चलेगा तो फिर मतलब यार हम तो डिप्रेशन में चले जाएंगे, और हो सकता है कि हम डिप्रेशन में हो भी अभी, और वो डिप्रेशन की जो स्टेट है वो काफ़ी ज़्यादा हाई लेवल की होती जाए, क्लिनिकल डिप्रेशन, ये वो दुनिया भर की चीज़ें जिसको क्योर करना, जिसको heal करना काफ़ी ज़्यादा हमारे लिए मुश्किल हो जाए, ऐसा भी हो सकता है। तो अभी टाइम है आपके पास, अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो सीरियसली लीजिए इस चीज़ को। अभी आपको मतलब आप एक ऐसे स्टेट ऑफ माइंड में हैं जहाँ पे आपको खुद को heal करना, आपको खुद को क्योर करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, बहुत ही ज़्यादा कंपलसरी है। अब बात करते हैं खुद को कैसे heal करें, ठीक है। जो भी चीज़ें बता रहा हूँ मैं आपको, अगर आपको लगे कि हाँ मैं ये चीज़ें फॉलो नहीं कर सकता, जितना आप अपनी ओर से फॉलो कर सकते हैं उतनी पूरी कोशिश कीजिएगा आप अपनी ओर से। अगर आपके अंदर इतने मतलब गट्स हैं कि मैं सबके सब, अ, हम फॉलो कर सकते हैं, तो प्लीज़ आप जितने भी tips मैं बता रहा हूँ उतने के उतने आप फॉलो कीजिएगा। उससे क्या होगा, जितनी आप जल्दी खुद को रिकवर कर पाएंगे उतनी ही जल्दी आपकी जो LIFE की जो गाड़ी है वो ट्रैक पे आ पाएगी। समझ रहे हैं आप? सबसे पहली चीज़ आपका डाइट सिस्टम।
आपकी डाइट कैसी है? अगर आप अभी नॉनवेज खाते हैं, अल्कोहल कंज्यूम करते हैं, नशे करते हैं, ऐसा कुछ इनटेक करते हैं जिसकी वजह से आपका जो बाहर का, देखिए जैसा अन्न वैसा मन, सब जानते हैं, राइट? तो जो भी आप अन-, अपने अंदर डालेंगे इस मुंह से वैसा ही निकलेगा, वैसी ही आपकी सोच होगी, वैसा ही आपका थॉट प्रोसेस होगा, वैसी ही आपकी बॉडी भी होगी, वैसी ही आपकी मेंटेलिटी होगी। समझ रहे हैं आप? तो सबसे पहले आप एकदम शुद्ध शुद्ध सात्विक भोजन पे आ जाइए, एकदम शुद्ध सात्विक, सिंपल, ठीक है। सिंपल के साथ साथ प्लांट बेस्ड डाइट, फ्रूट्स, एक, एक वीगन डाइट बोलते हैं, उसको थोड़ा सा ज़्यादा फॉलो करना स्टार्ट कीजिए। उसमें मैक्सिमम आपको फ्रूट्स लेने हैं, मैक्सिमम आपको सैलेड्स लेने हैं, आपको प्लांट बेस्ड मतलब जितना भी फ्रूट हो सकता है, जितना भी आप खा सकते हैं उतना खाने की कोशिश कीजिए। कम से कम, अ, अन्न वाली जो चीज़ें हैं जैसे रोटी है, चावल है, ये चीज़ें कम से कम कर दीजिए, इसको थोड़ा सा ज़्यादा कीजिए। इसमें आप ड्राई फ्रूट्स भी ले सकते हैं अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो। आप हरी सब्जियां खाइए, ये सबसे क्या होगा, आपका मूड फ्रेश होगा। आप जूस पीजिए, समझ रहे हैं आप, ठीक है। ये तो पहली चीज़ हो गई। दूसरी चीज़ है कि मेडिटेशन। अगर आप सोच रहे हैं कि without a spiritual path, without a spiritual journey आप खुद को heal कर लेंगे तो आप बहुत मतलब, अ, भ्रम में हो, आप एक इल्यूजन में हो। फिर अगर आप स्पिरिचुअलिटी फॉलो नहीं करेंगे, अगर आप स्पिरिचुअल नहीं होंगे, then you would never be able to heal yourself, ठीक है। टेम्प्रेरी बेसिस पे you can feel good, but permanent basis पे you would never be able to heal yourself. वो चीज़ें बार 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 आती जाएंगी। मेडिटेशन देखिए, बहुत सारे, बहुत प्रकार का मेडिटेशन है, जो है मंजिल एक है, रास्ते अलग-अलग हैं। सबसे अच्छा जो मेरे को लगता है, अ, Vipassana meditation you can try. मैंने अपनी ओर से किया हुआ है कॉलेज टाइम में, अभी भी करता हूँ मैं, कॉलेज टाइम में बहुत ज़्यादा करता था, तो वो बहुत ज़्यादा आपको हेल्प कर सकता है Vipassana meditation. And like it will give you inner strength, positivity, अंदर से आपको एक होप मिलेगी और आप heal कर पाएंगे खुद को, आप आगे बढ़ पाएंगे अपनी LIFE में, समझ रहे हैं आप। तो विपासना मेडिटेशन ऐसा आप सर्च कीजिएगा यूट्यूब पे, प्लेलिस्ट मिल जाएगा आपको, एक एक घंटे का वीडियो देखिए डेली, उसको प्रैक्टिस कीजिए सुबह में और रात को सोने से पहले, एक घंटा सुबह में, मन लगे मन नहीं लगे, अ, बैठा जाए नहीं बैठा जाए, आपको बैठना है, ठीक है। आप ऐसे पोस्चर बना के आलती पालथी मार के नहीं बैठ सकते या कोई किसी आसन में नहीं बैठ सकते तो कुर्सी पे बैठ जाओ, ऐसे करके कैसे भी करके कि हाँ आपकी जो, आ, पीठ है वो सीधी रहे, आपका जो, आ, मतलब ए-, एक होगा इससे कि आपको एक कंसंट्रेशन आपका बढ़ेगा, कंसंट्रेशन के साथ साथ आपका पीस ऑफ माइंड आपका बढ़ेगा, आपकी हैप्पीनेस बढ़ेगी, आपको अंदर से पॉजिटिविटी मिलेगी, आप रिलैक्स्ड फील करेंगे, आप अच्छा सोच पाएंगे, आप अच्छी चीज़ें देख पाएंगे, आपका एटीट्यूड पॉजिटिव हो पाएगा। समझ रहे हैं आप? तो meditate ज़रूर कीजिए। मेरे काफ़ी एक्सपीरियंसेस रहे हैं, जब मैंने मेडिटेशन किया था, टेन डेज़ का कोर्स भी किया था, उसके, उसके बाद भी काफ़ी जगह पे मतलब अलग-अलग मेडिटेशन मैंने किए हुए हैं। विपासना मेरे को काफ़ी अच्छा लगा, काफ़ी सिंपल सा लगा, काफ़ी सॉर्टेड सा लगा और इससे मेरे को बेनिफिट्स भी काफ़ी मिले, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, ये ज़रूर ट्राई कीजिए आप अपनी ओर से। मेडिटेशन के साथ साथ आप अपनी ओर से चैंटिंग करना स्टार्ट कीजिए। चैंटिंग में क्या है, आप कोई मंत्र चैंटिंग कर सकते हैं, अगर मंत्र चैंटिंग नहीं कर सकते तो ओमकार का चैंटिंग करना स्टार्ट कीजिए। ऐसे करके आप देख सकते हैं यूट्यूब पे, वो चैंटिंग करना स्टार्ट कीजिए। उससे एक अलग ही लेवल की वाइब्रेशन क्रिएट होती है शरीर में और उसके साथ साथ आपको एकदम पॉजिटिविटी फील होगी। यस, जैसे होता है ना एक, एक ज्ञान मार्ग है, उसमें है कि अहम ब्रह्मास्मि ऐसे करके है, या शिवोहम शिवोहम, तो अंदर से वो आपको फील होगा एकदम एक ऑरा और एक पॉजिटिव वाइब्स आएंगे and you would be like able to heal yourself. एकदम आपको अच्छा लगेगा। आप करके देखिएगा एक घंटा, मन करे मन नहीं करे, मन तो नहीं करेगा, मन तो चाहता है कि आप डिप्रेस के डिप्रेस ही रहें, आप परेशान के परेशान ही रहें, क्योंकि उसको परेशान होना अच्छा लगता है। समझ रहे हैं आप? तो meditate करना स्टार्ट कीजिए, चैंट करना स्टार्ट कीजिए, अपनी डाइट सिस्टम चेंज कीजिए, उसके साथ साथ सेल्फ टॉक प्रैक्टिस करना स्टार्ट कीजिए। शीशे के सामने खड़े होके, मिरर के सामने खड़े होके खुद को गाइड कीजिए। आप, हम सब कैसे अपने बेस्ट फ्रेंड को गाइड करते हैं कि यार तुम्हारे लिए ये सही है, ये सही नहीं है, ऐसे करना चाहिए, वैसे नहीं करना चाहिए, ये करो, ये मत करो। समझ रहे हैं आप? वैसे हम खुद को गाइड करें, एक, एक कनेक्शन डेवलप करें खुद के लिए कि यार मैं खुद का बेस्ट फ्रेंड हूँ और मैं खुद को गाइड करूँगा, मैं खुद को गाइड करूँगी कि मेरे लिए क्या सही है, मेरे लिए क्या गलत है, मेरे को किसके साथ रहना चाहिए, किसके साथ नहीं रहना चाहिए, क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, कैसे आगे बढ़ना है, कहाँ पे क्या करना है, वो हम खुद को गाइड करेंगे सेल्फ टॉक के थ्रू। एक दोस्त की तरह बात करें आप। जैसे अगर मैं हूँ तो मैं आनंद जी, और आनंद जी क्या हाल चाल है, आज ये काम है, अच्छा यार इस चीज़ को लेके मैं काफ़ी स्ट्रेस्ड आउट हूँ, इसमें ये करना है, उसमें वो करना है। वैसे आप खुद से बातचीत करो, आपका जो भी नाम है वैसे लेके आप चाहे जी लगा के बोल सकते हो, चाहे आप ऐसे नॉर्मल वे में खुद को कर सकते हो, जैसे भी आप अपने बेस्ट फ्रेंड से बात करते हो, तू करके, आप करके, कैसे भी करके, वो कनेक्शन डेवलप होना चाहिए, वो कनेक्शन ज़्यादा मैटर करता है। समझ रहे हो आप? सेल्फ टॉक के बाद है एक डायरी रख लीजिए अपने पास। जब भी आपको लगे कि मन में बहुत सारे थॉट्स आ रहे हैं, या मैं, आप, हम, मैं बहुत ज़्यादा ओवर थिंक कर रहा हूँ, मैं बहुत ज़्यादा ओवर थिंक कर रही हूँ, उन चीज़ों को नोट डाउन करना स्टार्ट कीजिए, लिखना स्टार्ट कीजिए। अगर घर में सब देख लेंगे या ज़्यादा स्पेस नहीं है, फाड़ के फेंक दीजिए, जला दीजिए, समझ रहे हैं आप। लेकिन उन चीज़ों को लिखिए। लिखने से क्या होगा, आपका मन जो है वो लाइट रहेगा, मन आपका हल्का रहेगा। जितना आपका मन हल्का रहेगा उतना ही आप पीसफुल रहेंगे, उतनी ही आप हैप्पी LIFE जी पाएंगे, समझ रहे हैं आप, उतनी ही आप रिलैक्स्ड LIFE जी पाएंगे। रात को नींद भी सही से आएगी, डीप स्लीप भी आएगी और बढ़िया तरीके से सॉर्टेड होकर आप अपनी LIFE जिएंगे, समझे आप। इसके साथ साथ वॉक, डेली वॉक करना स्टार्ट कीजिए, एक घंटा ज़रूर। अगर मान लीजिए अभी कोविड है तो बाहर नहीं जा सकते हम लोग, छत पे है या फिर आपका अगर आपके घर में बागीचा है, गार्डन है, वहाँ पे आप ज़रूर ज़रूर, मतलब ये एकदम आप ऐसा इस चीज़ को गांठ बांध लीजिए कि हाँ मेरे को एक घंटा डेली ज़रूर वॉक करना है। वॉक करते हुए कुछ ऐसा फ़ोन नहीं लेना है हमें, ठीक है। फ़ोन लेके अगर आप गाना सुन सकते हैं, कुछ ऐसे गाने जो आपको मोटिवेट करें, जो आपको डिप्रेस्ड फील नहीं करें। हम ऐसे ही परेशान हैं जो है और फिर हम सुने दिल मेरा तोड़ दिया तुमने बुरा क्यों मानूं, हम और परेशान हो जाएंगे, समझ रहे हैं आप। तो आपको ऐसे गाने अवॉइड करने हैं। कुछ पॉजिटिव सा अगर आप सुन सकते हैं तो ठीक है, अदरवाइज आप ऐसे ही ऐसे वॉक करें। और अगर बागीचे में अगर कुछ ऐसा पेड़ है, पौधे हैं, फूल है, तितली है, उसको देखिए, उसको ऑब्जर्व कीजिए, समझ रहे हैं आप। नेचर के साथ ज़रूर टाइम स्पेंड कीजिए आप, नेचर के साथ। बाहर जाना भी मुश्किल हो सकता है, समझ रहे हैं आप। अगर आप गांव से बिलोंग करते हैं तो आपके घर के आसपास अगर नदी है, तालाब है, तो वहाँ पे जाके थोड़ा सा टाइम बैठिए चुपचाप, शांति से, एकदम शांति से, समझ रहे हैं आप। या फिर आप बाहर में रहते हैं, चौपाटी जाना है आपको, या फिर कहीं और पे भी ऐसी कोई जगह है जो नेचुरल है और अभी कोविड की वजह से नहीं जा सकते, जब सिचुएशन नॉर्मल होगी तब जाइएगा, इस चीज़ को थोड़ा सा आप डिले में कर लीजिएगा। तो ये चीज़ आपको रखनी है कि नेचर के साथ आपने ज़रूर टाइम स्पेंड करना है, समझ रहे हैं आप। कई बार हम ऐसा सोचते हैं कि हम ना बहुत सारी चीज़ें अचीव कर लेंगे, मटीरियलिस्टिकली हम इतना ज़्यादा आगे बढ़ जाएंगे ना LIFE में, तब, तब हम क्या करेंगे कि तब हम ना मतलब खुश हो जाएंगे, तब हम पीसफुल हो जाएंगे, तब ये सारी हमारी परेशानियां दूर हो जाएंगी। नहीं, बिल्कुल नहीं। If you are not happy today you will never be happy in your life, चाहे कैसी भी सर्कमस्टेंसेस हो जाएं, समझ रहे हो आप। हैप्पीनेस जो है वो आपका एक चॉइस है, वो आपके माइंडसेट से आप करते हैं, वो आपकी LIFE से, वो आपके डेली रूटीन से आप होते हैं, समझ रहे हैं आप। नेचर के साथ ज़रूर टाइम स्पेंड कीजिए, वॉक कीजिए। इसके साथ साथ आप थोड़ा सा टाइम खुद के साथ स्पेंड करना स्टार्ट कीजिए अकेले में। इससे क्या है कि एक पॉजिटिविटी मिलेगी आपको, पॉजिटिविटी के साथ साथ आपको ना आपके अंदर एक क्रिएटिविटी आएगी। अगर वैसे हैं मतलब इतनी हालत ख़राब है आपकी कि मतलब अकेले रहें तो कुछ कर सकते हैं, तो मत कीजिएगा। अगर कंट्रोल है, थोड़ा बहुत भी कंट्रोल बचा हुआ है, तो इस चीज़ को आप ज़रूर कीजिएगा। खुद के साथ कम से कम एक घंटा डेढ़ घंटा ज़रूर टाइम निकालिए, स्पेंड कीजिए, क्योंकि आपसे ही सारी चीज़ें हैं, समझ रहे हैं आप। आपसे आपकी स्टडीज़ है, आपसे आपका जॉब है, आपसे आपका बिजनेस है, आपसे आपकी फैमिली है, आपसे आपके रिलेटिव्स हैं, आपसे आपका लव एंड relationship है, आपसे आपका LIFE है। सब कुछ अगर आपसे ही है तो आप मैटर करते हैं ना भाई। अगर आप मैटर करते हैं तो आपको खुद को सही रखना है, आपको खुद को heal करके रखना है, आपको खुद, खुद को बढ़िया करके रखना है। अगर आप ही परेशान रहेंगे तो फिर चीज़ें कहाँ से बढ़िया हो सकती हैं। LIFE के अलग-अलग एरियाज तो फिर वहाँ पे परेशानी आएगी ही आएगी, समझ रहे हैं आप। तो ऐसा करके हमें चलना है अपनी ओर से।
डिजिटल डिटॉक्स, हम अपनी ओर से बीच-बीच में क्या है, डिजिटल डिटॉक्स लेते रहें। आज हम इतना ज़्यादा सराउंडेड हैं इलेक्ट्रॉनिक, अ, डिवाइसेस से, स्मार्टफोन और ये और वो, ये कान में, इन चीज़ों को थोड़ा सा दूर रखिए कुछ एक टाइम के लिए, कुछ एक महीनों के लिए। थोड़ा थोड़ा बीच बीच में आप डिस्टेंस बनाते रहें कि आज मैं अपना मोबाइल फ़ोन यूज़ नहीं करूँगा या नहीं करूँगी, मोबाइल फ़ोन ऑफ करके रख दिया। अगर आप बाहर अकेले रहते हो तो प्लीज़ यूज़ करना, ऐसा नहीं कि घर वाले फ़ोन कर रहे हैं और यहाँ पे ऑफ और यहाँ पे जो है भैया चक हम हैं, नहीं, ऐसा नहीं, किसी को परेशानी नहीं देनी। अगर आपके पास मतलब आप फैमिली में रहते हो, सबको पता है, ठीक है, तो फिर आपने अपना फ़ोन ऑफ करना है, आराम से रिलैक्स्ड कि today I won't be using my smartphone, आज मैं अपना स्मार्टफोन यूज़ नहीं करूँगा, नहीं करूँगी। एंड इससे क्या होगा, एक सेल्फ कॉन्फिडेंस डेवलप होगा, आप देख पाएंगे कि मेरी कितनी डिपेंडेंसी है स्मार्टफोन के ऊपर, मैं रह पाता हूँ, मैं नहीं रह पाती हूँ, समझ रहे हैं आप। तो इससे भी काफ़ी अच्छा लगता है डिजिटल डिटॉक्स। जैसे पहले के ज़माने में क्या हम बहुत ज़्यादा खाते थे, या पहले जैसे उपवास करते हैं लोग, व्रत रखते हैं, फास्टिंग करते हैं, तो बहुत ज़्यादा जो लोग खाते हैं या फिर मतलब ऐसे भी रखते हैं, I am just kidding, तो उससे क्या होता है, उपवास रखने से, व्रत रखने से आपका जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो बढ़िया होता है। इन द सेम वे आज के इस डिजिटल ज़माने में किस चीज़ की ज़रूरत है, डिजिटल डिटॉक्स की ज़रूरत है। उससे क्या होगा, उससे हम डिजिटली जितना सराउंडेड हैं, जितना हम ज़्यादा ओवर थिंक कर रहे हैं, जितना हम परेशान हैं, जितना हम स्ट्रेस्ड आउट हैं, वो कम होगा, हम रिलैक्स्ड होंगे, हम एट पीस होंगे, हम चीज़ों को समझ पाएंगे, समझ रहे हैं आप। ये चीज़ें आप करना स्टार्ट कीजिए, LIFE को ऑब्जर्व करना स्टार्ट कीजिए कि LIFE आपके लिए क्या है क्या नहीं है। फिलोसफी थोड़ी सी, अ, फिलोसफी में थोड़ा घुसना स्टार्ट कीजिए, मज़ा आएगा। अब भगवत गीता पढ़ना स्टार्ट कीजिए आप, काफ़ी मैं, मैं पढ़ता हूँ, लाइक it is बहुत अच्छा लगेगा आपको, बहुत इंजॉइंग, और इंजॉइंग के साथ साथ आपको खुद को समझ में आएगा कि हु यू रियली आर, कहाँ से आए हो, कहाँ को जाना है, क्या है क्या नहीं है। Like there is a world out there, हमने अपनी एक दुनिया बना ली छोटी सी कि इतनी ही दुनिया है। आप चीज़ें पढ़ो, आप किताबें पढ़ो, आप, आप समझने की कोशिश करो, आप चैंट करो, आप meditate करो, आप इंजॉय करो, समझ रहे हो आप। थोड़ा योगा करना स्टार्ट करो, अनुलोम विलोम करो, प्राणायाम करो। मैं भी अभी करता था, अभी कुछ दिनों से जब से ये कोविड है तो, uh, I am not able to do it. एक ग्रुप में हम लोग का, अ, योगा ग्रुप है जिसमें मतलब बूढ़े ज़्यादा लोग हैं, राइट, उसमें मैं सबसे यंग तो मैं ही हूँ। तो उसमें अनुलोम विलोम, प्राणायाम और वो कपालभाति और कई ऐसे पोस्चर्स और जितनी चीज़ें आप कर सकते हैं। अगर आप फिजिकली उतने फिट नहीं हैं तो मत कीजिएगा, लेकिन हाँ जितनी अपनी ओर से आप कोशिश कर सकते हैं उतनी कोशिश आप ज़रूर कीजिएगा। बस ओवरऑल इतना ही कहना चाहता था आपका दोस्त होस्ट कोच आनंद, ठीक है। तो मेरी ओर से आपको ऑल द बेस्ट है, आप ज़रूर फॉलो कीजिए। You stay strong, take care of yourself and your family. अगर आप चाहते हैं कि मैं आपको वन ऑन वन गाइड करूं एक कॉल पे पर्सनली एंड प्राइवेटली, तो आप उसके लिए व्हाट्सएप कर सकते हैं मेरी टीम को eight two nine zero three four three zero one four पे। Thank you very much for watching this video. Stay connected, stay blessed. Shri Krishna bless you मेरे दोस्त। जय हिंद, जय भारत।